एक तरफ पाकिस्तान लगातार सीमा पार से हथियारों की खेप भेज रहा है तो दूसरी तरफ BSF का दायरा 15 किलोमीटर से 50 किलोमीटर कर दिया गया है, जिसके बाद BSF ने सतर्कता बढ़ानी शुरू कर दी है। और आज ही अभी अभी BSF के बड़े आला अधिकारियों ने एक शख्स को इंडियन ऑर्डिनेंस की इस पिस्टल के साथ पकड़ा है। आप देख सकते हैं इसमें बुलेट्स भी है और जिस शख्स को पकड़ा है उसे ये भी नहीं पता कि वो कहाँ है, किसके साथ है, नशे में चूर है। और ये अगर BSF की टीम वहां पर ना होती तो शायद कोई बड़ा हादसा भी इस पिस्टल की वजह से हो सकता था। फिलहाल डीआईजी ईस्ट ऑल हमारे साथ मौजूद है। सर, ये किस तरीके से आपको सूचना मिली और किस तरीके से आपने इस शख्स को काबू किया?
ये बेसिकली अभी जो हमारा अधिकार क्षेत्र 15 से 50 किलोमीटर हुआ है, उसमें हमारी पावर्स तो वही रही हैं, बट हमारा ज्यूरिडिक्शन बढ़ गया है। उस कारण से डेप्थ पेट्रोलिंग करने में हमारे ट्रुप्स बड़ा अच्छा योगदान दे रहे हैं और ये उसी का परिणाम है कि डेप्थ पेट्रोलिंग के दौरान, जो कि इंटरनेशनल बाउंड्री से करीब 8 से 9 किलोमीटर पीछे जब डेप्थ पेट्रोलिंग कर रहे थे, उसी दौरान आ, हमें एक संदिग्ध व्यक्ति मिला जो कि शायद नशे की हालत में था और उससे ये भरी हुई पिस्टल बरामद हुई, जिसमें कि एक मैगजीन है और सात जिंदा राउंड उसके साथ मिले हैं, जैसा कि आपको दिखाया गया है।
अभी आपने कोई इन्वेस्टिगेशन करी होगी, क्या पता चला है इसके शख्स के पास लाइसेंस भी है या नहीं?
अभी बेसिकली ये करीब आधा घंटा पहले ही ये सीजर हुआ है। अभी investigation is in progress. Investigation का पूरा अभी हम पुलिस को कर रहे हैं और पुलिस इनके गांव से और जहां जहां इसके रिलेटिव्स वगैरह से बात करके पता करेगी कि ये बंदा कौन है और कहां इसके पास आया और ये पिस्टल इसके पास कैसे आया और इस तरह से संदिग्ध हालत में कैसे घूम रहा था।
ओम प्रकाश जी, ये बताइए कि जो जिस तरह की छापेमारी अब आप लोग कर रहे हैं, क्या जब सात से पंद्रह किलोमीटर का दायरा था उस समय संभव हो पाता इस तरह की बरामदगी?
नहीं, ये बिल्कुल संभव नहीं हो पाता, क्योंकि उस समय हमारा अधिकार केवल बॉर्डर पे था। चूंकि हमारा अधिकार बॉर्डर पे था तो हमारे ट्रुप्स कभी भी डेप्थ एरिया में जाकर के इस तरीके का साहसिक ऑपरेशन नहीं कर सकते थे। जब से ये अधिकार क्षेत्र बढ़ा है, नाउ ट्रुप्स को जो ब्रीफ किया गया है उसका ये रिजल्ट है कि अब ट्रुप्स डेप्थ में जा रहे हैं, पेट्रोलिंग कर रहे हैं, रात के समय जा रहे हैं, इवन मोबाइल चेक पोस्ट लगा करके गाड़ियां चेक की जा रही हैं। उसी सिलसिले में ये जो आज का ऑपरेशन है, आज का ऑपरेशन में जो हमारी पार्टी डेप्थ पार्टी थी वो गांव अटारी में रोड के ऊपर जब वहां पे थी पहुंची तो ये बंदा नशे के हालत में पिस्टल लेकर के वहां पे रोड पे पाया गया। उसको पहले तो पकड़ा गया, पिस्टल को काबू में लिया गया और उसको यहाँ पे लेके आए।
तो सर, 50 किलोमीटर के दायरे के साथ साथ आपको लगता नहीं है कि आपकी जिम्मेदारी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज और ज्यादा बढ़ गई हैं?
नहीं, इसमें कोई शक नहीं है। और क्योंकि जैसे आपका ज्यूरिडिक्शन बढ़ा है और हमारा एरिया ऑफ ऑपरेशन बढ़ गया है, हमारा जिम्मेवारी होने से हमारी पेट्रोलिंग डेप्थ में जो जा रही थी, जो ट्रुप्स इंगेज रहेंगे, हमारे व्हीकल इंगेज हैं और ये एक बड़ा एक अच्छा तरीका है डोमिनेशन करने डेप्थ में। और इसमें जो कि एंटी नेशनल एलिमेंट जो कि हमारे हिंटरलैंड में घूमते हैं वो आराम से वो काबू में आ सकते हैं।
तो BSF एकदम अलर्ट है, चाक चौबंद है और इसी का नतीजा है कि BSF के आला अधिकारियों ने खुद रेड करके एक शख्स को हथियारों के साथ गिरफ्तार किया है।
कैमरामैन गुंजीत कुमार के साथ सत्येंद्र चौहान, फिरोजपुर, आज तक।